Welcome to LearningChemistry with S K Verma. Students, stereochemistry में आज हम लोग ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, कॉन्फ़िगरेशनल आइसोमर, आइसोमेरिज्म के दो टाइप्स होते हैं। एक तो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, जिसे हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियोस में, जो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। और दूसरा जो टाइप है जिसको हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं वो है ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के लिए हिंट मैं आपको दे रहा हूं, इसे हम लोग बोलते हैं सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म। तो सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म, अब आप समझ गए होंगे कि हम लोग किस तरह की आइसोमेरिज्म के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक बता दूं, एक यहाँ पर एक वर्ड है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन, एक नया टर्म है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स क्या होते हैं, देखिए ज्योमेट्रिकल, जब किसी मॉलिक्यूल में, ध्यान से सुनिए, जब किसी मॉलिक्यूल में रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन यानी कि प्रतिबंधित घूर्णन, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन की वजह से डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशंस क्रिएट हों, दो या दो से ज्यादा डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशंस क्रिएट हों, उन डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशंस को हम लोग कहते हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, आइसोमर्स। अब रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन क्या है इसकी तो हम बात करेंगे ही अभी। रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन किस वजह से क्रिएट होता है ये मैं आपको बता दूं। यहां पर सबसे पहले एक तो मॉलिक्यूल में डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो सकता है। डबल बॉन्ड की वजह से किसी भी मॉलिक्यूल में जो रेस्ट्रिक्शन, जो फ्री रोटेशन होता है वो प्रतिबंधित हो जाता है। तो इसलिए डबल बॉन्ड प्रेजेंस होने की वजह से, चाहे वो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड हो, चाहे वो कार्बन नाइट्रोजन डबल बॉन्ड हो, ये होने से मॉलिक्यूल में रोटेशन रेस्ट्रिक्ट होने की वजह से ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म मॉलिक्यूल्स शो करते हैं। दूसरा जो मोड है जिसमें फ्री रोटेशन रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है, प्रतिबंधित हो जाता है, घूर्णन संभव नहीं होता, वो होता है साइक्लिक सिंगल बॉन्ड का। जब मॉलिक्यूल में आ, कोई साइकिल हो, रिंग प्रेजेंट हो, उसकी वजह से भी मॉलिक्यूल में जो फ्री रोटेशन है वो रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है। अब सबसे पहले देखते हैं रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन का मतलब क्या है, फिर हम देखेंगे कि किस तरह से डबल बॉन्ड और आ, एक जो साइक्लिक सिंगल बॉन्ड है उसकी वजह से कैसे ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स क्रिएट होते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ एक डायग्राम देखिए, इसमें हमने दो कार्डबोर्ड लिए हैं और ये जो बोर्ड है इन्हें हमें मार्क कर दिया। एक साइड में पेन से हमने यहाँ पर कुछ मार्क किया हुआ है और इसमें लगा दी हमने दो आयरन नेल्स, दो लोहे की कील लगा दी हमने इसमें। अब क्या आप एक ये जो कागज का गत्ता है, बोर्ड है, इसे आप रोटेट कर सकते हैं, घुमा सकते हैं? नहीं घुमा सकते। और तो अब क्या होगा, नहीं घुमा सकने की वजह से ये जो आ, स्ट्रक्चर है इसका दूसरा ओरिएंटेशन भी पॉसिबल है जिसमें ये जो मार्क किया हुआ पार्ट है वो ऑपोजिट साइड में है। तो यहाँ देखिए आप नंबर वन स्ट्रक्चर में मार्क किया हुआ पार्ट जो है वो सेम साइड में है और नंबर टू में वो ऑपोजिट साइड में है। तो इस तरह से इसके यहाँ पर दो कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल है, वन और टू। ये दोनों कॉन्फ़िगरेशन एक दूसरे में इंटर कन्वर्ट नहीं हो सकते क्योंकि यहाँ पर रोटेशन पॉसिबल नहीं है, दो लोहे की कील लगी हुई है। अब रोटेशन पॉसिबल नहीं होने की वजह से ये एक दूसरे में इंटरकन्वर्ट नहीं हो सकते और ये डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशंस हैं जो एक दूसरे के ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं। तो इस तरह से जब रोटेशन जो कार्बन कार्बन जो सिंगल बॉन्ड के रेस्पेक्ट में जो फ्री रोटेशन होता है वो रेस्ट्रिक्ट हो जाए डबल बॉन्ड होने की वजह से, उसे हम कहते हैं रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन। और रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन की वजह से जो डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशंस क्रिएट होते हैं उन्हें हम कहते हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स। तो ये दोनों एक दूसरे के ज्योमेट्रिकल आइसोमर हो गए। अब जैसा कि हमने पढ़ा है ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स दो वजह से, दो रीजन है इंपॉर्टेंट ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के। नंबर वन है डबल बॉन्ड। तो यहाँ पर हम लोग ले रहे हैं कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की वजह से जो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं वो क्रिएट होते हैं, उनको ले रहे हैं। इसमें हम लोग ले रहे हैं एग्जाम्पल ब्यूट टू इन। यहाँ पर ये जो ई है वो नहीं आएगा, यहाँ पर है ब्यूट टू इन। तो ब्यूट टू इन में देखिए कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है और यहाँ पर रोटेशन रेस्ट्रिक्टेड है, तो यहाँ पर ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स क्रिएट होंगे। कैसे क्रिएट होंगे देखिए, ये जो दोनों सी एच थ्री ग्रुप हैं यदि ये सेम साइड में है तो उस ज्योमेट्रिकल आइसोमर को हम लोग सिस बोलते हैं। और यहाँ पर आप देखिए ये डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन है जिसमें दोनों C H three group opposite side में है, इसे हम बोलते हैं ट्रांस। तो इस तरह से जब डबल बॉन्ड हो तो रोटेशन रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है, ये जो एक सिस स्ट्रक्चर है वो ट्रांस में इंटरकन्वर्ट नहीं हो सकती। इनको इंटरकन्वर्ट करने के लिए कम से कम एक बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा। तो इस तरह से ये डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन सिस और ट्रांस एक दूसरे के ज्योमेट्रिकल आइसोमर हैं। अब हम लोग डबल बॉन्ड में ही जिस तरह से कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का एग्जांपल हम लोगों ने डिस्कस किया है, उसी तरह से एक और एग्जांपल देखते हैं कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, हमारे डिस्कशन में वो बार-बार आएगा, वो है आपके सामने। अब ये देखिए ये सिस स्ट्रक्चर है और ये है मैलेइक एसिड, ये मैलेइक एसिड है, सिस स्ट्रक्चर है और इसका जो ट्रांस होगा जब दोनों कार्बोक्सिलिक समूह है ऑपोजिट साइड में होंगे, आप ध्यान से देखिए ऑपोजिट साइड में होंगे दोनों कार्बोक्सिलिक समूह है, उसको हम लोग बोलते हैं फ्यूमेरिक एसिड। यह हो गया फ्यूमेरिक एसिड और यह है ट्रांसफॉर्म। तो इस तरह से ये दो एग्जाम्पल हम लोगों ने ब्यूट टू इन और मैलेइक एसिड फ्यूमेरिक एसिड के लिए हैं कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के।
अब देखते हैं carbon carbon night carbon nitrogen double bond की वजह से क्रिएट होने वाले ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, ये होते हैं oximes. तो oximes में दो पॉसिबिलिटीज होती है, एल्डोक्सिम की और कीटोक्सिम की। सबसे पहले हम लोग एल्डोक्सिम लेते हैं, जिसमें इस कार्बन से एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ होता है और एक एल्काइल ग्रुप जुड़ा हुआ होता है। ये देखिए कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में क्या है यहाँ पर डबल बॉन्ड। अब यहाँ पर किस तरह से ज्योमेट्रिकल आइसोमर क्रिएट करने हैं वो आप मुझे देखते रहिए, मैं कैसे क्रिएट कर रहा हूँ। ये देखिए दोनों ज्योमेट्रिकल आइसोमर हैं एल्डोक्सिम के। ध्यान से सुनिए, जब नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ OH ग्रुप, oximes में नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ OH ग्रुप हाइड्रोजन की साइड हो, हाइड्रोजन की साइड में हो, तो उसे हम सिस नहीं बोलते, उसे सिन बोलते हैं। यहाँ पर दूसरा टर्म यूज लिया गया है क्योंकि यहाँ पर कार्बन नाइट्रोजन डबल बॉन्ड है, ये यहाँ पर नाइट्रोजन है। इसी तरह से जब ये OH ग्रुप हाइड्रोजन के ऑपोजिट साइड में हो तो उसे हम लोग बोलते हैं एंटी। अब हम लोग बात करते हैं कीटोक्सिम की। ये तो थे एल्डोक्सिम जिससे कार्बन से एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ था। कीटोक्सिम में क्या होता है, कीटोक्सिम में कीटोक्सिम में कार्बन नाइट्रोजन डबल बॉन्ड तो होता ही है, लेकिन इस कार्बन से दोनों एल्काइल ग्रुप जुड़े होते हैं। ये देखिए, अब यहाँ पर सिन और एंटी की डेफिनेशन थोड़ी सी चेंज हो जाती है जब यह जो ग्रुप है OH ग्रुप, नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ OH ग्रुप, ये यदि स्मॉलर एल्काइल ग्रुप, छोटे एल्काइल ग्रुप की साइड में हो, उसको बोलते हैं सिन, क्योंकि यहाँ पर दोनों ही एल्काइल ग्रुप है, हाइड्रोजन तो है नहीं, तो यहाँ पर हम कंपैरिजन करेंगे, यदि स्मॉलर एल्काइल ग्रुप की तरफ हो वो होगा सिन, और यदि यह OH, अब आप समझ गए होंगे दूसरा क्या होगा, एंटी कैसे बनेगा, ये OH किसकी साइड होगा, इसके ऑपोजिट होगा, यानी कि बड़े एल्काइल ग्रुप की साइड होगा, या फिर हम कह सकते हैं छोटे एल्काइल ग्रुप CH3 के ऑपोजिट होगा, तो वो फॉर्म होगी एंटी। तो इस तरह से हमने oximes में और एल्किन्स में जो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं वो देख लिए। अब हम लोग दूसरी कंडीशन देखने जा रहे हैं रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन की, वो है restricted rotation due to cyclic single bond. Cyclic यानी कि किसी कंपाउंड में रिंग होने की वजह से भी किस तरह से रोटेशन रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है। इसका एग्जाम्पल लेने के लिए हम लोग ले रहे हैं सब्सटीट्यूटेड साइक्लोएल्केन। सब्सटीट्यूटेड cycloalkanes में देखिए हम लोग ले रहे हैं एग्जाम्पल साइक्लोप्रोपेन का। अब इसमें हम देखते हैं सिस और ट्रांस कैसे बनेगा। जैसे मैं बना रहा हूं वैसे आप देखते जाइए। ये मैंने बना दिया एक ज्योमेट्रिकल आइसोमर और ये मैंने बना दिया इसका दूसरा geometrical isomer. यहाँ पर मैंने जो कार्बोक्सिलिक एसिड है इसकी पोजीशन को मैंने कर दिया चेंज। अब आप देखिए ये जहां पर सेम साइड में है कार्बोक्सिलिक एसिड वो हमारा हो गया सिस स्ट्रक्चर, और जब ये डिफरेंट साइड में है तो वो हो गया हमारा ट्रांस स्ट्रक्चर। ये देखिए यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड दोनों ऑपोजिट साइड्स में है तो इसे हम कहते हैं ट्रांस। तो इस तरह से जब कोई किसी कंपाउंड में रिंग हो तो उसमें भी आ, रोटेशन रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है और दो डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशंस क्रिएट होते हैं जिन्हें हम ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स कहते हैं। इस तरह से बाकी जो रिंग वाले कंपाउंड हैं उनमें भी cycloalkanes में सिस और ट्रांस की आइसोमेरिज्म पॉसिबल है। तो ये था आज का वीडियो।